सुरेश ज्ञान विहार जो एक नामी संस्थान है जयपुर का, और वहाँ पर खेलो कॉमेडी लीग का आयोजन किया जा रहा है। राजस्थान की एक कलाकार है और आज उसका उद्घाटन करने के लिए हमारी जो सांसद महोदय है वो भी यहाँ पे पहुँची है, उनसे बात करते हैं और क्या कुछ खास रहने वाला है और मैडम आज यहाँ पर पहुँची है, कैसा उनको लग रहा है। मैडम, आज खेलो कॉमेडियन जो लीग है उसका आप उद्घाटन करने के लिए आई है, इस तरीके के अनुभव काफ़ी कम देखने को मिलते हैं, कैसा लग रहा है?
हाँ, बिल्कुल आपने सही कहा। सबसे पहले तो मैं पूरी टीम को और ज्ञान विहार यूनिवर्सिटी को भी बहुत बहुत आभार, धन्यवाद करना चाहती हूँ कि उन्होंने इतना अच्छा प्रोग्राम, इतना अच्छा गेम्स का कंपटीशन, अभी तक तो कॉमेडियंस को हम मंचों पे और टीवी में और पिक्चर्स में ही देखते थे, लेकिन एक ये दूसरा क्षेत्र, खेल का जो क्षेत्र है, इसमें कॉमेडियंस को देख के बहुत अच्छा लग रहा है। और खेल तो ऐसा है कि सभी के लिए अनिवार्य है और खेल से जो मेल और आपस में मेल मिलाप और जो हार को झेलने की जो क्षमता यहाँ से जो सीखते हैं वो जीवन में बहुत काम आती है। बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ इस फील्ड में। दूसरे मतलब खिलाड़ी तो खेलते ही रहते हैं, पर इनको अपने मंच पे दंगल करते हुए देख के, यहाँ क्रिकेट में देख के अच्छा लग रहा है। पूरी टीम, चार चार टीमें हैं यहाँ पे और मुझे लगता है सब अच्छा प्रदर्शन करेंगे। जयपुर में ऐसे अभिनव प्रयोग होते रहते हैं, ये भी एक अच्छी शुरुआत है यहाँ हो रही है। बहुत धन्यवाद करती हूँ सभी का।
खिलाड़ियों को लेकर मैडम क्या संदेश देना चाहेंगे, क्योंकि अक्सर हार और जीत तो देखने को मिलती है, लेकिन कहते हैं कि जीत से बड़ी हार होती है, तो उसको लेके आप क्या मैसेज एक देना चाहेंगे?
बिल्कुल, जीत से बड़ी हार इसलिए होती है क्योंकि हार के इंसान सीखता है। बच्चे भी एक बार फेल हो जाते हैं, नंबर कम आते हैं किसी विषय में, उसके लिए ज़्यादा मेहनत करते हैं। तो व्यक्ति जब हार जाता है तो उसके बाद सोचता है कि मैं कैसे हारा, क्यों हारा, उसके पीछे ज़्यादा मेहनत करता है और फिर वो अपने गेम को अचीव करता है।
धन्यवाद मैम। आप देख रहे थे कि मैडम ने बताया कि जो कॉमेडियन है वो यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं और वो यहाँ पर दंगल दिखाएंगे, और उन्होंने खास बात ये कही है कि जो हार होती है, जीत होती है, जीत से बड़ी हार होती है, क्योंकि हार के वे ही व्यक्ति जो है उसे सीखने का मौका मिलता है। कैमरामैन अंशुल के साथ पवन शर्मा, Janta Darbar News.